बुरा जो देखन मैं चली बुरा ना मिलिया कोई, जो मन झांका आप ना मोसे बुरा ना कोई, कबीरा मोसे बुरा ना कोई। लेकिन काश लोगों को एक बात समझ में आ जाती कि दुनिया में गलती खोजने वाले हम लोग काश अपने अंदर एक कमी और गलती ढूंढ लें तो रिश्ते कितने खूबसूरत हो जाएं। कार्तिक का पावन महीना शुरू हो गया, लेकिन कार्तिक के पावन महीने पर महिलाओं में बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है और अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी कम है तो रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं बढ़ा दूंगी। कार्तिक के पावन महीने का मतलब सिर्फ पूजा पाठ, दीप दान यही नहीं है। मुझे आपसे बहुत कुछ करवाना है। मुझे आपके अंदर से अहम और वहम को तो निकालना ही था, जो बहुत हद तक आप लोगों में से निकला है। आप लोगों का अच्छा हो रहा है, आप लोगों को पॉजिटिविटी आ रही है, आपको अच्छे रिजल्ट्स मिल रहे हैं। लेकिन आइए दिवाली से पहले दिवाली के लिए घर की तैयारी करें, घर को साफ करें। जी हाँ, ये वीडियो आज मैं सफाई पर बनाने जा रही हूँ। इस वीडियो में हम बताएंगे कि दिवाली से पहले हमें घर की सफाई कैसे करनी चाहिए और क्या सबसे पहले साफ करना चाहिए और क्या सबसे बाद में साफ करना चाहिए, और जो हम सबसे पहले साफ करते हैं वो हमें सबसे पहले साफ क्यों करना चाहिए। हमें बहुत सारे नियम तो यूट्यूब पर लोग बता जाते हैं, लेकिन लोग हमें रीजन नहीं बताकर जाते कि भैया ऐसा क्यों करें, रीजन तो बताओ, क्योंकि तुम आकर बैठ गए हो और तुमने बोल दिया इसलिए हम ऐसा कर लें, बिल्कुल भी नहीं। या इसलिए कर लें कि हमारे बुजुर्ग हमें बताकर गए थे। अगर मैं सच कहूं तो हमारे बुजुर्ग जो हमें बताकर गए थे कुछ भी गलत नहीं था। अगर वो आंख बंद कर कर करना पड़े तो आप तुरंत कर लीजिए, फिर तो किसी डॉक्टर वायराकी की जरूरत ही नहीं है। जहां पर भी घर में कोई एक बुजुर्ग, एक संस्कार जिंदा है, कोई एक भी बताने वाला है पुत्र जिंदा रह, खुश रह, तो समझ लीजिए कि आप ब्लेस्ड हैं। लेकिन अगर घर में ऐसा कोई बुजुर्ग नहीं है तो ये दादी माँ आपको भगवान ने तोहफे में दी है। <laughs> थोड़ा सा ज्यादा बोलती हूँ है ना, लेकिन मैं आपको बदल कर रहूंगी, आपकी इस बिगड़ी बिगड़ी सी अधूरी जिंदगी को सवार कर रहूंगी। और सच बताऊं, जिंदगी को संवारना ना इतना मुश्किल काम नहीं है। आपको पता है दुनिया में कई तरह की भूख है और सारी भूखों के बारे में आप बहुत अच्छे से जानते हैं। किसी को बैंगन के भरते की भूख लगती है तो किसी को मकान की भूख लगती है, किसी को शोहरत की और किसी को शान की भूख लगती है। लेकिन आज मैं आपको उस भूख के बारे में बताऊंगी जो दुनिया में हर मुल्क में है, हर देश में है, हर प्रांत में है। क्या हिंदू, क्या सिख, क्या ईसाई, क्या जैन धर्म, क्या सरदार, क्या पंजाबी, क्या अमीर, क्या गरीब, क्या छोटा, क्या बड़ा, क्या पढ़ा लिखा, क्या गवार, यकीन मानिए, हर किसी को बस इसी चीज की भूख है। लेकिन ये भूख, ये खाना जब आप किसी को खाने के लिए देते हैं तो आप अपना ही भला करते हैं। आप कहेंगे क्या राखी जी? बिल्कुल, आज जो मैं आपको बताने जा रही हूँ ना, आपको हैरान कर देने वाली बातें हैं। एक्चुअली ये सब आपको पता है, लेकिन कहीं ना कहीं भागती दौड़ती सी जिंदगी में ये हम नजरअंदाज कर रहे हैं। मैं सच बोलूं आपको एक बात, मैं जो आज आपसे बोलने जा रही हूँ ये आपको बचपन से पता है, ये आपके ऊपर भी एप्लीकेबल होता है, आपको भी उसी चीज की भूख है। लेकिन आज मैं आपको बताऊंगी आपकी तरक्की के रास्ते। आज मैं बताऊंगी कि इस दिवाली पर आपको अपने रास्ते खोलने कैसे हैं। आज हम मिलकर दीपावली की सफाई करेंगे और अपने दिल की सफाई, अपने दिमाग की सफाई करना पहले बहुत ज्यादा जरूरी था। इसीलिए आप तो सफाई जब शुरू करेंगे या करेंगे, लेकिन मैंने अपनी इन कुछ मीठी बातों से और व्यवहार की बातों से आपके मन में आई हुई धूल को जरूर साफ किया होगा। क्या आप मेरी बात से एग्री हैं कि मैंने आपके मन में आए हुए किसी भ्रम को दूर किया है? और अगर हाँ, आपके मन को छूने तक मैं पहुंच गई हूं और उसमें मैं कामयाब हुई हूं, तो मुझे कमेंट्स कर कर जरूर बताइएगा। आपके कमेंट्स मैटर करते हैं, आपके कमेंट्स मुझे हौसला देते हैं, आपके कमेंट्स मुझे हिम्मत देते हैं। और ऐसे लोगों से बिल्कुल सावधान रहिएगा। गुरुजी थैंक यू, आपके वजह से मुझे मेरा प्यार मिल गया। ऐसे धोखाधड़ी लोगों से जो दूसरों के यूट्यूब पर आकर कमेंट्स लिखते हैं, ऐसे लोगों से सावधान रहना बेहद ज़्यादा ज़रूरी है। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी। चलिए शुरू करते हैं दीपावली की सफाई। मन की सफाई करने के बाद आपको इस बार सबसे पहले जिस चीज की सफाई करनी है वो है आपकी गाड़ी। जैसा जैसा मैं कहती जाऊंगी आप वैसा वैसा करते जाना और आप आने वाली वीडियोस में मुझे कमेंट्स कर कर बताएंगे जिंदगी में फर्क आया। हाँ जी, गाड़ी से मेरा मतलब चार वाहन गाड़ी से नहीं है, आपकी बस भी हो सकती है, आपकी गाड़ी भी हो सकती है, आपकी साइकिल भी हो सकती है, आपकी मोटरसाइकिल भी हो सकती है या आपकी स्कूटी भी हो सकती है। दीपावली की इन सफाइयों में सबसे पहले हम गाड़ी की सफाई शुरू करेंगे। आप बोलेंगे ऐसा क्यों राखी जी? देखिए, कोई भी शख्स जिसके पास गाड़ी होगी, स्कूटी होगी, वो बाहर कमाने तो जाता ही होगा और जब वो किसी भी वाहन में बैठकर बाहर कमाने जाएगा, उसी में बैठकर तो धन को वापस लेकर घर आएगा ना। धन उसी रीजन से किसी तरह घर पहुंचेगा। तो जिस माध्यम से घर आ रहा है धन, उस चीज को साफ करना बहुत ज्यादा जरूरी है। हाँ हाँ हाँ, मैं जानती हूँ, यही कहना चाहते हो ना, हमारे पास तो गाड़ी भी नहीं है, स्कूटी भी नहीं है, हम मेट्रो में आते जाते हैं। लेकिन फिर भी आपके पास एक चीज है जिसे आप आने जाने में इस्तेमाल करते हैं, वो है आपके जूते और वो है आपका बैग। शायद ही ऐसा कोई शख्स होगा, ऐसा पुरुष होगा जिसके पास स्कूल टाइम में जो हम बैग टांग कर जाते थे वो बैग ना हो, या ऐसी कोई महिला होगी जिसके पास हैंड बैग ना हो। तो भाई कहने का मतलब है अगर गाड़ी है तो गाड़ी की सफाई कीजिए अच्छे से। अगर गाड़ी में कोई चीज़ खराब है, स्क्रैचेस पड़ रहे हैं, तो उस पर एक समय लगवाइए, गाड़ी को वॉश करवाइए, ड्राई क्लीन करवाइए, उसमें खुशबू की कोई चीज़ लगवाइए। गाड़ी में टूट फूट है या उसकी गद्दियाँ कटी फटी हैं जिसमें आपको धन लेकर आना है, उसी में अगर कहीं बदबू आ रही है, कटन फटन है, वो बदसूरत हो रही है, वो आपको जो आपकी मंजिल तक रोज पहुंचाती है, उसी के लिए अगर आपके पास टाइम नहीं है तो दिल पर हाथ रखकर बोलिए, क्या आप किसी भी चीज का इस्तेमाल करने वाले शख्स नहीं हैं?
आप हैं। अपनी चीज़ों से बहुत लगाव रखिए, अपनी गाड़ी से बात कीजिए, अपनी गाड़ी का नाम रखिए, अपनी बाइक का नाम रखिए, उसे कॉम्प्लीमेंट दीजिए, उसे अपना हमसफ़र बनाइए। गाड़ी में बैठने से पहले उसे गुड मॉर्निंग राम राम बोलिए, ब्रेक को पैर छूकर गाड़ी स्टार्ट करिए। आप ये चीज़ें कर कर दो, एक से दो, दो से तीन, तीन से चार गाड़ी बन जाएगी। जिस काम में अपनी गाड़ी या बाइक में बैठ कर जाओगे वो काम में सक्सेस मिलनी आपको शुरू हो जाएगी। तो आपको मेरी बात समझ में आई कि चाहे वो आपका सफ़र में ले जाने वाला बैग हो और चाहे वो आपकी गाड़ी हो और चाहे वो जूते हों। अब जूते तो कटे फटे हैं, सॉक्स आप फटी हुई पहनते हैं, जूतों में से बदबू आ रही है, याद ही नहीं कौन से साल में हमने इन जूतों को कभी पॉलिश भी किया था या कपड़ा भी मारा था। और आप कहते हैं आज मैं काम करने जा रहा हूं, आज मेरा काम हो जाए, अपनी वाइफ से माँ से दुआ करना, आज मुझे पेमेंट मिल जाए। कभी आपने सोचा है काम टाइम पर करने के बाद भी आपके बॉस आपको पेमेंट टाइम पर क्यों नहीं देते? हंड्रेड परसेंट देने के बाद भी रिजल्ट्स क्यों नहीं आते? तो आप सोचिएगा जरूर, इस दिवाली, इस कार्तिक सफाई शुरू करेंगे हम हमारे परिवार के साथ। मैंने अपनी गाड़ियों की सफाई कर ली है, आपने? और अगर नहीं की है तो आज ही अपनी गाड़ी, बाइक, हर चीज को, जो भी कटी फटी, हॉर्न खराब, लाइट खराब, लटका हुआ, टूटा हुआ, कोई भी चीज खराब है तो प्लीज उसे सही करिए। और सिर्फ इसलिए नहीं कि उसमें बैठकर लक्ष्मी आनी है, इसलिए कि आप मेरे परिवार का हिस्सा हैं और आप मेरी जान हैं। और मेरी इस जान को किसी को कहीं पर भी कुछ भी होता है बहुत तकलीफ होती है, रात को नींद नहीं आती है। तो आपको अगर कुछ हो गया, जबकि मैं आपसे बहुत दूर हूँ, शायद हम एक दूसरे से मिले भी नहीं हैं और शायद हम एक दूसरे से मिल भी चुके हैं, तो आपको ऐसा नहीं लगता कि इस दिवाली अगर आपको कुछ हो गया, आपका एक्सीडेंट हो गया, कष्ट हुआ या तकलीफ हुई या उस वाहन ने आपको धोखा दे दिया, तो आपके साथ बहुत से लोगों का दिल दुखेगा। तो आपको क्या करना है, आपको इस बात का पूरा ध्यान रखना है कि आपको इस दिवाली सबसे पहले अपनी गाड़ी, स्कूटी, अपने जूते या आपका बैग साफ करना है।
जीवन में है समस्या, नहीं मिल रहा तकलीफों से छुटकारा, नहीं मिल रही मनचाही नौकरी, टूट गया है विश्वास, सास से आपकी बिल्कुल नहीं बनती और खत्म हो गई है आस, भगवान से आपका विश्वास उठ चुका है। टैरो के अठहत्तर कार्ड खोलेंगे भविष्य का राज। सरकारी नौकरी से हैं आप कोसों दूर, कुंडली जगाएगी कुंडली जागरण, कुंडली बताएगी आपका भविष्य। ऊपर से ये जादुई हवाएं, ऊपरी हवाएं, जादू टोना तंत्र विद्याएं, पति पत्नी और वो करना होगा खुद पर विश्वास। दीजिए मुझे भी एक मौका, अपनी कुंडली दिखाइए, टैरो कराइए, लेकिन अपनी जिंदगी को जल्द बदलवाइए। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी, आप मुझसे बात कीजिए, फ़ोन कीजिए, अपॉइंटमेंट लीजिए, आपकी ज़िंदगी के अंदर आएगा ज़बरदस्त बदलाव।